तो दोस्तो आज के इस वडियो में हम आप सभी को दंगल टीवी पर आने वाली सीडियल कैसा है ये रिष्टा अंजाना के कास्ट के पॉर्डे सैलरी के बारे में बताने वाली हूँ जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानने चाहते हैं तो हमारे वडियों के साथ अंत तक बनी रहीगा तो चलिए बढ़ते हैं वडियों की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं जो कसीडियल में कल्यानी का किरदार निभा रही है और इनके पॉर्डे सैलरी की बात कीचरा है तो ये एक एपसोड करनी का 35,000 रुपे लेती हैं नबर सेकेंड नीलम पठानिया जोकसीडियल में सुनहरी का किरदार निभा रही है और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज़ाए तो ये एक एपसोड करने का 30,000 रुपे लेती हैं नबर थाड़ गौरव राजपुरी जो कसीडिल में रमबन का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 35,000 रुपे लेते हैं नबर फूर्थ अक्षे वर्मा जो कसीडिल में विज्ञा का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 35,000 रुपे लेते हैं नबर सक्स्तपुने तिच्रनना जो कसीडिल में अज्जू का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 30,000 रुपे लेते हैं नबर सेमिन्थ इसनीहल बोरकर जो कसीडिल में इशी का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 20,000 रुपे लेते हैं नबर इट्थ राहुल शर्बा जो कसीडिल में रजट का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 45,000 रुपे लेते हैं जो कसीडिल में रजट का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 30,000 रुपे लेते हैं जो कसीडिल में ये शोदा का किरदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 35,000 रुपे लेते हैं जो कसीडिल में नंदिनी का करदार निभा रही हैं और इनके पोर्डे सेलरी की बात कीज राए तो ये एक एपसोड करने का 35,000 रुपे लेते हैं तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कोवेंट फोक्स में जरूर बताईएगा साथ ही अगर आपको हमारी वडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थान्यवाद